हेलो दोस्तों नमस्ते। तो आज मैं लेके आया हूँ Poco X five Pro, जो है एम आई कंपनी की ओर से पोको सीरीज़ का मोबाइल। तो इस वीडियो में हम आपको दिखाएंगे Poco X five Pro का Unboxing करके। Unboxing में हम आपको दिखाएंगे कि कौन से कौन से एसेसरीज आपको मिलती है बॉक्स के अंदर, और उसके बाद हम बात करेंगे फीचर्स की कि क्या क्या फीचर्स इस मोबाइल में आपको मिलेंगे, और लास्ट में हम बात करेंगे डिटेल स्पेसिफिकेशन कि क्या कुछ चीज़ आपको ये इस मोबाइल में कंपनी को कंपनी आपको देगी। तो चलिए बढ़ते हैं वीडियो की ओर और, आपको दिखाते हैं Poco X five Pro का Unboxing. सो गाइस, ये बॉक्स ये मोबाइल आता है ब्लैक कलर के बॉक्स में और फाइव जी सपोर्टेड मोबाइल है। ओपन करने पर आपको पहले पोको मिल जाएगा और इसमें सिक्सटी सेवन what का आपको कंपनी चार्जर दे देती है, इनबिल्ट आपको बॉक्स के अंदर ही आ जाता है। FastCharging data cable भी कंपनी दे देती है। ये आ गया है सिम इजेक्टर पिन, उसके साथ साथ आपको यूज़र मैनुअल गाइड भी मिल जाती है अगर आपको कोई डाउट है तो, और बैक कवर भी कंपनी दे देती है जिससे आपको मोबाइल को प्रोटेक्ट करने में इजी पड़े। अभी ये हम दिखाते हैं आपको येलो कलर का। तो गाइस पीछे तीन तीन कैमरा आ जाता है, आगे की साइड बड़ी सी स्क्रीन आ जाती है, फ्रंट कैमरा आ जाता है, और इसका लुक एंड गाइड बहुत ही प्रीमियम है। तीन कैमरा, एक फ्लैश लाइट, पोको का ब्रांडिंग पीछे आ जाता है। हमने आपको येलो कलर दिखाया, अभी हम और एक आपको कलर दिखा दे तो दूसरा कलर में भी आपको यहाँ पे सारी कुछ एसेसरीज मिल जाएगी, जो बैक कवर है, चार्जर है, केबल है, यूज़र मैनुअल गाइड है, वो सारी कुछ चीज़ इसमें भी आपको मिल जाएगी। इसमें भी आपको सिक्सटी सेवन what का फास्ट चार्जर मिल जाएगा जो Xiaomi ने डिज़ाइन किया है। ये ब्लैक कलर का पूरा मोबाइल है, ये दूसरी ब्लैक कलर की डिज़ाइन है, ऊपर की साइड शाइनिंग है, नीचे के साइड आपको मैट फिनिश मिलता है, पावर बटन और volume up down right side मिल जाता है। नीचे FastCharging का पोर्ट मिल जाता है आपको, टाइप सी चार्जिंग पोर्ट इसमें मिल जाता है। सिम इजेक्टर पिन मिल जाती है, मतलब आपको अगर सिम कार्ड को इजेक्ट करना है तो वो इसमें मिल जाएगी। पीछे बैक बैक कवर आपको इजीली लगा सकते हो आप। अगर गाइस चार्जिंग की बात करें तो और एक कलर हम आपको दिखाते हैं, तो मतलब तीन कलर हम आपको दिखाएंगे। ओपन करने पर आपको एम आई you आई का ब्रांडिंग मिल जाएगा। ये है गाइस ब्लू कलर, इसमें वन ज़ीरो एट एक सौ आठ मेगापिक्सल का आपको कैमरा मिल जाता है, और सारा कुछ कैमरा का हम आपको बाद में भी डिटेल में स्पेसिफिकेशन दिखाएंगे। फोटोज़ बहुत ही अच्छे इसमें आता है पीछे के कैमरा में, क्योंकि वन हंड्रेड एट मेगापिक्सल का बैक कैमरा है। अब मूवीज़ भी बहुत ही अच्छी तरीके से और बहुत ही स्मूथली यहाँ पे मूवीज़ भी अंदर चलती है, क्योंकि डिस्प्ले की क्वालिटी भी बहुत ही प्रीमियम दी गई है। गेमिंग की बात करें तो गेमिंग में ज़रा भी लैग नहीं होता है, क्योंकि इसका प्रोसेसर बहुत ही हाई एंड प्रोसेसर है, ग्राफिक्स भी बहुत है और स्क्रीन रिफ्रेश रेट भी बहुत ही अच्छी क्वालिटी का है। अगर हम बात करें कि इसमें आपको प्रोसेसर कौन सा दिया गया है तो इसमें Snapdragon seven seven eight G processor दिया गया है, जो फाइव जी स्ट्रॉन्ग कोर है। मतलब ये जो प्रोसेसर है वो फाइव जी कोर वाला प्रोसेसर है, तो बहुत ही फास्ट चलेगा। मतलब up to two point four gigahertz की आपको स्पीड देगा देगा प्रोसेस सिक्स एन एम की कर देगा और वन टू टू बेंचमार्क पे इसका five hundred and forty five की का रेटिंग आया है। इसमें A R M Cortex A seventy eight architecture है। सो गाइस ये जो प्रोसेसर है आपको स्नैपड्रैगन का मिल जाता है। स्नैपड्रैगन में गाइस फ़ायदा क्या होगा कि ये फाइव जी का सपोर्टेड प्रोसेसर है, तो five G high speed network भी इससे आ जाएगा। मतलब आपको अगर फाइव जी इंटरनेट है, आपके पास कोई भी सिम कार्ड है जो फाइव जी सपोर्टेड है वो नेटवर्क कंपनी, तो यहाँ पे आपको फाइव जी का भी अच्छा स्पीड मिल जाएगा। मतलब आप अगर कोई गेम ऑनलाइन खेलते हो या फिर कोई गेम ऐसी है जहाँ पे लोडिंग ज़्यादा होता है, नेट से डेटा आता है, तो वो यहाँ पे फास्ट चलेगा क्योंकि ये प्रोसेसर खुद फाइव जी सपोर्टेड है। तो अगर आपकी जो नेटवर्क कंपनी है वो फाइव जी इंटरनेट आपको देती है तो आपको यहाँ पे अच्छी स्पीड मिलेगी गेमिंग में। और अगर ऑनलाइन आप वेब सीरीज़ या कुछ ऑनलाइन शोज या वो देखते हो तो वो भी इसमें फास्ट होगा। तो इसकी रैम की बात करें तो यहाँ पे dynamic RAM expansion three point zero मिल जाता है। तो जैसे कि मान लीजिए कि एट जी बी की रैम है, ठीक है, और आप इसमें और और एट जी बी का ऐड कर सकते हो। आ, तो जो Poco X five Pro five G है वो चॉइस आती है छः जी बी रैम और आठ जी बी रैम, दो मॉडल में ये मोबाइल आता है। या तो आप छः जी बी का परचेस करो या फिर आठ जी बी का परचेस करो, और एक्सपांड आप इसको कर सकते हो ग्यारह जी बी तक और थर्टीन जी बी तक। मतलब ये इसका बेनिफिट है कि आप छः जी बी लोगे तो ग्यारह जी बी तक हो जाएगा और आठ जी बी लोगे तो तेरह जी बी तक इसको एक्सपांड कर पाओगे। तो इसका फ़ायदा क्या होगा कि अगर आपके का रैम है, आप बहुत मल्टीटास्किंग करते हो या फिर गेम खेलते हो, उसमें अच्छा आपको स्पीड चाहिए तो आप रैम इससे इंक्रीज़ कर सकते हो। अभी हम कैमरा की बात करें तो एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी कैमरा दिया गया है, क्योंकि ऊपर का जो मेन कैमरा है वो हंड्रेड एंड एट मेगापिक्सल का मेन कैमरा है, नीचे का जो कैमरा है वो eight megapixel ultra wide angle camera है। मतलब आपको ग्रुप फोटोज़ लेना हो, वाइड फोटोज़ लेना हो तो उससे हो जाएगा। और राइट साइड वाला कैमरा है वो two megapixel macro camera है, जिससे आप अगर फ्लावर की फ़ोटो खींचना हो तो या फिर आ, किसी चीज़ का नज़दीकी फ़ोटो खींचना हो तो वो टू मेगापिक्सल उसमें सपोर्ट हो जाएगा। तो मतलब हंड्रेड एंड एट मेगापिक्सल का हैवी कैमरा इसमें यूज़ है। फ्लैश लाइट भी आपको मिल जाती है। ऊपर की साइड आपको शाइनिंग पोको का ब्रांडिंग भी मिल जाता है और पूरा लेदर फिनिश जैसा पीछे का मैट आपको मिल जाता है। राइट साइड पे पावर बटन मिल जाता है, वॉल्यूम अप डाउन का बटन मिल जाता है। जो कैमरा का सेटअप है वो बहुत ही अच्छी तरीके से मतलब लुक एंड फील देता है पीछे की साइड से, और पोको का ब्रांडिंग भी इसमें अच्छा लगता है। अगर हम एक सौ आठ मेगापिक्सल जो इस फ़ोन की खास खासियत है, क्योंकि ये बहुत ही हैवी कैमरा है, नॉर्मल नहीं है, तो इसका मेन आपको एडवांटेज क्या रहेगा, ये अगर आपने एक सौ आठ मेगापिक्सल का कैमरा ले लिया तो आपको एडवांटेज ये रहेगा कि इसमें फ़ोटोग्राफी उनहत्तर परसेंट अच्छी आएगी। नाइट मोड अगर आप कोई भी नॉर्मल दिन में फ़ोटो खींचोगे तो वो ऑलमोस्ट सेवेंटी परसेंट ज़्यादा अच्छा फ़ोटो आएगा किसी मोबाइल के कंपैरिजन में। नाइट मोड में अगर आप फोटो खींचोगे तो अड़तीस परसेंट अच्छा फ़ोटो आएगा। मतलब रात में आप अभी का जो मोबाइल है उससे जो फ़ोटो खींचते हो आपके पास, और उसकी जगह इस मोबाइल को रिप्लेस कर दोगे तो रात में आपका जो कैमरा की क्लियरिटी है वो चालीस परसेंट और बढ़ जाएगी। तो ये एक बेनिफिट आपको रहेगा। उसमें मेन एडवांटेज क्या है कि गाइस देखो, इसमें एक सौ आठ मेगापिक्सल के लिए बहुत सारे लेंस कंपनी ने इसमें लगाए हैं। आप क्लियरली इमेज में भी देख सकते हो कि छः से सात अलग अलग लेंस लगाए हैं, तभी जाके इतनी अच्छी क्वालिटी का कैमरा बनता है। अभी हम स्क्रीन की बात करें तो छह पॉइंट छह सात इंच का फ्लो AMOLED डॉट डिस्प्ले मिल जाता है। तो ये बहुत ही प्रीमियम AMOLED स्क्रीन आपको मिल जाता है। छह पॉइंट सात इंच मतलब ऑलमोस्ट सेवन इंच में पॉइंट टू इंच जैसा ही कम है, जो मतलब ऑलमोस्ट आप सेवन इंच भी कह सकते हो, इतना बड़ा आपको स्क्रीन मिल जाता है। और इसमें पावर, परफॉर्मेंस और कलर तीनों चीज़ अच्छी आएगी, क्योंकि ये AMOLED है तो पावर कम यूज़ होगा। पीक ब्राइटनेस आपको नाइन नाइन हंड्रेड नीट्स की मिल जाती है, जो दोपहर में बहुत ही अच्छी रहेगी। स्क्रीन रिफ्रेश रेट वो वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिलता है और फुल एच डी प्लस आपको डिस्प्ले मिल जाएगा। तो मतलब एच डी से भी स्टेप्स ज़्यादा है, फुल एच डी और उसमें भी प्लस, तो ऐसा आपको क्लियरिटी वाला डिस्प्ले मिल जाएगा। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मतलब लोडिंग आपका ऐप ओपन करते हो, क्लोज करते हो, स्विच करते हो तो वो सब चीज़ फास्ट हो जाएगी। अगर हम स्क्रीन का जो कलर की बात करें कि भाई ये मोबाइल लेने के बाद मुझे स्क्रीन में क्लियरिटी तो आ जाएगी, स्क्रीन भी अच्छा है, लेकिन मुझे कलर्स अच्छे दिखेंगे नहीं कि नहीं दिखेंगे, तो आपको बहुत ही अच्छी कलर्स दिखेंगे, क्योंकि इसमें one point zero seven billion colour supported है। मतलब आप जितने भी कलर्स आप सोच सकते हो वो सारे कलर सपोर्टेड है और टेन बिट कलर डेप्थ मिल जाता है। आप ये नीचे का इमेज देख सकते हो कि एट बिट है तो उसमें आपको जो ये ऑरेंज कलर है वो थोड़ा सा ब्राउन जैसा दिखता है, लेकिन वहीं आप इस इस मोबाइल में आपको टेन बिट का मिलेगा तो वो राइट साइड पे दिया गया है। तो आप देख सकते हो कि ऑरेंज कलर है वो प्योर ऑरेंज आता है, ब्राउन है वो प्योर ब्राउन आता है। तो मतलब ये खासियत है कि दूसरे मोबाइल में अगर आप देखोगे तो आपको क्लियरिटी में थोड़ा सा मतलब पता नहीं चलेगा कि ये ब्राउन कलर है या ऑरेंज डार्क कलर है क्या है, लेकिन ये टेन बिट का जो कलर का रिफ्रेश रेट इसमें दिया है एच डी आर, तो वो बहुत ही अच्छा रहेगा।
अभी हम जो बात की वो स्क्रीन की बात की, कैमरा की बात की, लेकिन साउंड में क्या है तो इसमें डॉल्बी विजन का भी सपोर्ट है। मतलब अगर स्क्रीन में आप कोई सी भी साइड से देखोगे तो आपको विजन में दिक्कत नहीं आएगी। और डॉल्बी एटमॉस का भी सपोर्ट है, तो मतलब ऑडियो क्वालिटी भी डॉल्बी की है और वीडियो क्वालिटी भी डॉल्बी की है। सो गाइस, डॉल्बी विजन का फ़ायदा ये होता है कि अगर आप कोई मोबाइल में कुछ चीज़ देख रहे हो और कई बार क्या होता है मोबाइल को एडसेट सीधा रखने पर ही आपको क्लियर दिखता है, साइड में से अच्छे तरीके से दिखता नहीं है, तो इसमें नहीं होगा क्योंकि डॉल्बी विजन है तो आप सराउंड साउंड सिनेमा जैसा आपको दिखेगा कोई भी अगर आप मूवी देखोगे तो या फिर कोई वेब सीरीज़ देखते हो तो। और साउंड की बात करें तो अगर आप कोई मूवी ऑनलाइन देख रहे हो या फिर कोई वेब सीरीज़ देख रहे हो तो आप जैसे कि थिएटर में और सिनेमा में बैठ के देखते हो कि पूरा सराउंड साउंड आता है, वैसा ही इस मोबाइल में साउंड आएगा और आपका जो मूवी देखने का और वो जो मज़ा है वो पूरी तरीके से अच्छी तरीके से आएगा। यहाँ पे अगर हम बात करें कि डिमिंग के लिए क्या किया गया है, क्योंकि कई बार क्या होता है कि हम रात में मोबाइल यूज़ करते हैं तो हमें रात में बहुत लाइट नहीं चाहिए होती है क्योंकि फुल ब्राइटनेस रात में हमारे आंखों में चुभती है। तो उसके लिए one thousand nine hundred and twenty hertz का पी डब्ल्यू एम डिमिंग दिया गया है जो ईजी ऑन the eyes है, मतलब आपकी आंखों का पूरा ध्यान रखा गया है। क्योंकि रात में क्या होता है, रात में हम मोबाइल जब फ्री होते हैं, मोबाइल यूज़ करते हैं, तब हमारी ब्राइटनेस ज़्यादा होती है या फिर स्क्रीन ऐसा सपोर्टेड नहीं होता है, हमारी आंखों में स्ट्रेस होता है और जिसके कारण हमें नींद अच्छी नहीं आती है। तो इस मोबाइल में उसका पूरा ध्यान रखा गया है कि अगर आप इस मोबाइल को रात में भी यूज़ करोगे तो आपकी आंखें नहीं बिगड़ेगी, आपकी आंख में स्ट्रेस नहीं आएगा। वैसी टेक्नोलॉजी का डिमिंग इसमें यूज़ किया गया है। मतलब डिमिंग का मतलब जो ब्राइटनेस है वो कम होगी और जो कलर्स है वो भी ओरिजिनल मेंटेन हो गए, तो उस क्वालिटी का इसमें पूरा अच्छी तरीके से लो लाइट एनवायरनमेंट के लिए सपोर्टेड ये बनाया गया है। अभी हम बात करें कि चलो कैमरा अच्छा है, स्क्रीन अच्छा है, फिर डिमिंग का अच्छा है, ऑडियो का अच्छा है, लेकिन बैटरी का क्या है? तो बैटरी इसमें बहुत ही बड़ी मिल जाती है, जो फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी मिल जाती है, जो बहुत ही बड़ी बैटरी है। इसमें आप एक एक बार चार्ज करने पर अट्ठाईस आवर्स तक कॉल टाइम आप ले सकते हो। मतलब आपने अगर किसी को कॉल कर दिया है तो इसमें अट्ठाईस आवर्स तक आप बात कर कर सकते हो। हालांकि ये बैटरी बड़ी है लेकिन ये slim body contains plenty of power, मतलब बॉडी जो है वो बहुत ही पतली है, क्योंकि भले ही बैटरी ज़्यादा है लेकिन मोबाइल को बैटरी बड़ी होने पे मोबाइल भी ठीक नहीं है। बैटरी बड़ी होने पे बैटरी को ऐसा डिज़ाइन किया गया है कि मोबाइल आपका थिन ही रहे, पतला ही रहे, उस क्वालिटी की बैटरी इसमें डाली गई है।
फोर्टीन डेज तक स्टैंड बाय है, मतलब चार्जिंग करके आपने इसको रख दिया तो चौदह दिन तक ये इसका बैटरी अच्छा रहेगा। अभी हम चार्जिंग की बात करें कि क्या है चार्जिंग का, तो सिक्सटी सेवन what का टर्बो चार्जिंग आपको मिल जाता है, फास्ट एंड सुपर एफिशिएंट है। नीचे की साइड आपको टाइप सी का चा, चार्जिंग पोर्ट मिल जाता है, वहाँ पे आपको ये चार्जर लगा देना है। नीचे की साइड आपको सिम इजेक्टर पिन भी मिल जाएगा, नीचे की साइड आपको स्पीकर भी मिल जाएगा। यहाँ पे M M T technology use की गई है, जो शॉर्टर चार्जिंग करंट पाथ मतलब पूरा अच्छी तरीके से मेंटेन किया गया। इसमें रैपिड पावर चार्जिंग का सपोर्ट आ जाता है। और अगर ये बात करें कि जो टर्बो चार्जिंग है और सिक्सटी सेवन what है, वो ऑब्वियस सी बात है कि सिक्सटी सेवन what का अगर चार्जर है और उसमें आपने अगर मोबाइल को लगा दिया तो वो ऑब्वियसली फास्ट चार्जर होगा, क्योंकि अगर आप कंपैरिजन करोगे दूसरे मोबाइल से मार्केट में तो वो थर्टी थ्री what का चार्जर देते हैं, तो उसमें भी चार्जिंग फास्ट होता है। तो ये तो ऑलमोस्ट उससे डबल है सिक्सटी सेवन what, तो उसमें से आपके आपका जो करंट चार्जर है वो सिक्सटी सेवन what का नहीं होगा, उससे कम होगा। तो सिक्सटी सेवन what में तो आपका जो अभी चार्जर है उससे भी फास्ट इसमें चार्जिंग होगा। अगर हम बॉडी की बात करें कि कितनी पतली बॉडी है, हाथ में कैसा लगेगा, मतलब क्या है क्या नहीं है, तो इसमें एक सौ इक्यासी ग्राम की बॉडी का वेट है, मतलब दो सौ ग्राम से भी कम है। मतलब आपने अगर इस मोबाइल को पॉकेट में रखा तो आपको दो सौ ग्राम से भी कम वेट लगेगा, एक सौ अस्सी ग्राम जितना ही ऑलमोस्ट वेट है। और थिकनेस है वो seven point nine M M का थिकनेस है। और इसमें तीन कैमरा का सेटअप मिल जाता है आपको ये थिकनेस में, जो बहुत ही थिन मोबाइल है। और फाइव जी का सपोर्ट मिल जाता है। और इसमें फ़ायदा ये है आपको फाइव थाउजेंड मिली एम्पियर की बैटरी भी मिल जाएगी। साइड में आप देख सकते हो कि आपको पूरा ब्लैक फ्रेम मिल जाता है, तो बहुत ही प्रीमियम लुक है। पीछे की साइड फ्लैट डिज़ाइन है, उसमें तीन कलर है, तीनों कलर हमने आपको अनबॉक्स करके दिखाए। अभी हम बात करें कि मोर फीचर्स आपको इसके अंदर क्या मिलेगा, तो M I U I fourteen जो लेटेस्ट वर्जन है वो आपको एम आई यू आई का मिल जाएगा। ओ एस आपको आए तो वो लेटेस्ट जो एम आई की लेटेस्ट ओ एस है वो आपको इसके अंदर मिल जाएगी। एन एफ सी का सपोर्ट मिल जाएगा, I R blaster मिल जाएगा। मतलब I R का आपको सपोर्ट से क्या होगा कि आपके घर में अगर ए सी है, टी वी है, सेटअप बॉक्स है या फिर रिमोट कंट्रोल, जो भी चीज़ है जिसको रिमोट कंट्रोल से कंट्रोल होती है आपके घर में, वो सारी कुछ चीज़ आप मोबाइल से ही ऑपरेट कर पाओगे। और एक्स एक्सिस लीनियर मोटर मिल जाती है। सो गाइस, I R blaster से आपको फ़ायदा ये होगा कि मान लीजिए आपका अगर टीवी आपको बंद करना है तो आपको रिमोट ढूंढने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, आप मोबाइल से ही टीवी कंट्रोल कर सकते हो, चैनल चेंज कर सकते हो, प्लस माइनस वॉल्यूम कर सकते हो। अगर आपके पास रिमोट कंट्रोल फ़ैन है तो फ़ैन को भी आप प्लस माइनस कर सकते हो, उसकी स्पीड भी चेंज कर सकते हो। एसी है तो एसी का रिमोट रात में ढूंढने में तकलीफ पड़ती है तो वो भी आप मोबाइल से कर पाओगे। एसी का जो टेम्परेचर है वो सेट। अगर हम डिटेल स्पेसिफिकेशन की बात करें तो six G B RAM one twenty eight G B मिल जाता है एक वर्जन, और eight G B RAM two fifty six storage मिल जाता है। तो ये दो रैम मिल जाती है और दो स्टोरेज ऑप्शंस मिल जाते हैं। इसमें स्टोरेज का रैम का L P D D R four RAM का वर्जन मिल जाता है और स्टोरेज में U F S two point zero मिल जाता है। रैम एक्सपांशन का भी ऑप्शन दिया गया है, जिससे आप करंट जो रैम है उसकी और रैम बढ़ा सकते हो। इसका जो हमने वेट का बात किया वो वन एटी वन ग्राम है, thickness seven point nine M M है। यहाँ पर display six point six seven inch का full H D plus AMOLED dot display आपको मिल जाता है। वन ट्वेंटी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट मिल जाता है। Peak brightness nine hundred nits की मिल जाती है। Resolution twenty four hundred into ten eighty मिल जाता है। टेन बिट कलर डिस्प्ले है तो कलर क्लियरिटी बहुत ही अच्छी आएगी। प्रोसेसर आपको Snapdragon seven seven eight G mobile platform वाला प्रोसेसर मिल जाता है। इसमें ग्राफिक कार्ड आपको Qualcomm Adreno six four two L का ग्राफिक कार्ड इसमें मिल जाता है। Battery five thousand milli ampere की आपको मिल जाती है। सिक्सटी सेवन what का चार्जर आपको कंपनी ही अंदर बॉक्स के अंदर दे देती है। हंड्रेड एंड एट मेगापिक्सल का वाइड कैमरा मिल जाता है, जो मतलब ऑलमोस्ट हैवी कैमरा इसको हम कह सकते हैं। एट मेगापिक्सल का अल्ट्रा वाइड कैमरा है जो आप बड़ा फोटोज़ खींच सकते हो। टू मेगापिक्सल का मैक्रो कैमरा है। यहाँ पे आप फोर के तक का वीडियो रिकॉर्डिंग कर सकते हो। यहाँ पे आपको स्लो मोशन का सपोर्ट मिल जाएगा, टाइम लैप्स का सपोर्ट मिल जाएगा। मतलब सारे जो कैमरास में आपको कस्टमाइजेशन चाहिए तो वो सारे कस्टमाइजेशंस आपको इसमें मिल जाएंगे, क्योंकि ये कैमरे में तीन ऑप्शन दिए हैं तो तीनों ऑप्शन में जो हाईएस्ट सपोर्टेड है वो सारे कुछ फीचर्स इसके अंदर कैमरे की ऐप में ही डाल के दिया है। अभी जो आगे का कैमरा है वो सिक्सटीन मेगापिक्सल का कैमरा है। आगे की साइड से अगर मतलब फ्रंट कैमरे से आपको कोई वीडियो खींचना है तो टेन एटी पी का आप वीडियो खींच सकते हो। साइड में आपको फिंगरप्रिंट सेंसर मिल जाता है, जो वॉल जो पावर का हम बटन कहते हैं उस पर ही फिंगरप्रिंट का मिल जाता है। ई आई फेस अनलॉक भी मिल जाता है, मतलब अगर आपने फेस रजिस्टर कर दिया और अगर आपने मोबाइल ओपन करते वक्त अपना फेस सामने रखा तो वो चेक करेगा कि आपका ही फेस है और उसके हिसाब से वो मोबाइल ओपन करेगा। तो इसमें फ़ायदा आपको मिल जाता है, ड्यूअल सिम का सपोर्ट मिल जाता है और दोनों ही फाइव जी सिम आप एक साथ इसमें डाल सकते हो। एन एफ सी का सपोर्ट मिल जाता है, वाईफाई का लेटेस्ट वर्जन मिल जाता है। सो गाइस इसमें two G, three G, four G और फाइव जी सारे के सारे बैंड्स इसमें सपोर्टेड है। मतलब आपके पास ड्यूअल सिम है, दो सिम आप यूज़ करते हो और दोनों ही फाइव जी वाले हैं तो आप दोनों five G supported SIM card इसमें ऐड कर सकते हो। यहाँ पे जी पी एस आपको मिल जाएगा, जिससे अगर आप गूगल मैप ज़्यादा यूज़ करते हो, कहीं पे जाते हो ट्रिप में तो नेविगेशन करते हो, किसी जगह को सर्च करते हो तो वहाँ पे ये बहुत ही यूज़फुल रहेगा।
ऑडियो में आपको ड्यूअल स्पीकर मिल जाता है, सिंगल स्पीकर नहीं है, ड्यूअल स्पीकर है। Three point five M M का हेडफोन जैक है, मतलब अगर आपको ईयरफोन लगाना है तो वो हो जाएगा। वीडियो में एम पी फोर और सारे वर्जन सपोर्टेड है, मतलब आप किसी की भी क्वालिटी का वीडियो इसमें देख सकते हो। सेंसर्स में सारे सेंसर है, प्रॉक्सिमिटी सेंसर है, एम्बियंट सेंसर है, एक्सीलरोमीटर है, I R blaster है जो हमने आगे आपको समझाया, इलेक्ट्रॉनिक कंपास है, गायरोस्कोप है, सारे सेंसर्स इसमें है। ऑपरेटिंग सिस्टम का एम आई का लेटेस्ट मिल जाता है, M I U I fourteen मिल जाता है जो पोको के लिए डिज़ाइन किया गया है। यहाँ पे बॉक्स के अंदर आपको पोको एक्स फाइव मोबाइल मिल जाता है, चार्जिंग एडेप्टर मिल जाता है, U S B type C cable मिल जाता है, सिम इजेक्टर पिन मिल जाती है, कवर केस मिल जाता है, यूज़र मैनुअल गाइड मिल जाती है। सो गाइस ये है पोको एक्स फाइव प्रो। हमने आपको इसके तीनों कलर Unboxing करके दिखाया है। अगर आपको ये मोबाइल अच्छा लगा है, इसके फीचर्स अच्छे लगा है, तो इस वीडियो को गाइस लाइक, शेयर और गाइस चैनल को सब्सक्राइब कर देना। चैनल को सब्सक्राइब करना इसलिए इंपॉर्टेंट है क्योंकि आप वीडियोस तो देखते हो लेकिन चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते हो, तो उससे क्या होता है कि हम हर रोज़ मेहनत करके नया वीडियो लाते हैं, नया गैजेट लाते हैं और उसका डिटेल में आपको समझाते हैं, तो हमारा वीडियो कई बार क्या होता है आप तक पहुंच नहीं पाता है। तो अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब कर दिया तो आपको क्या होगा, जैसे ही हम कुछ नई चीज़ लाएंगे आपको नोटिफिकेशन आएगा और आप वो चीज़ देख सकते हो। इसलिए गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना इंपॉर्टेंट है। Thank you for watching this video. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Good bye, see you soon.